आज आपकी शिकायत दूर कर देती हूँ। ये देखिए मेरे पास कितनी सारी चीज़ें हैं, मेरे हाथ में तो नहीं है मगर दिमाग में है। लोगों की शिकायत होती है कि बहुत दिन से आपको सुंदर बनाने वाले नुस्खे नहीं बता रही हूँ, तो चलिए आज आपके फ़ायदे ही फ़ायदे की बात होगी। सुंदर बनाने के लिए ब्यूटी पार्लर में हज़ारों रुपए खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको वो नुस्खे बताऊंगी जिससे घर के सामान से ही आपकी सुंदरता बढ़ेगी। साथ ही आपको शुक्र की रेखा का कमाल भी बताऊंगी, आपका बेड़ा पार होगा, हर तरह से खुशियां मिलेगी और सास बहू की टेंशन खत्म करने वाले उपाय भी बताए जाएंगे। आइए बात करते हैं आज के पहले महा उपाय की। आपको 100 रुपये से कम खर्च करके सुंदर बनाने की शुरुआत करने ही वाले हैं, लेकिन पहले आज के पहले महा उपाय की बात करते हैं। आपका मन हमेशा अशांत रहता है। अगर आपके मन में हमेशा अशांति रहती है, मानसिक शांति, मेंटल पीस नहीं है, नहाते समय पानी में नमक डालकर नहाइए। ऐसा करने से आपको मानसिक शांति मिलेगी। अब मैं आपको 100 रुपये से कम खर्च करके घर में सुंदर बनाने का तरीका बताने वाली हूँ। तो चलिए ब्यूटी स्पेशल की पहली टिप के लिए। देखिए, मुल्तानी मिट्टी जो होती है ये कील मुहासे या पिंपल से परेशान हैं। 250 ग्राम मुल्तानी मिट्टी, इतना ही चंदन पाउडर और 50 ग्राम पिसी हुई हल्दी मिला लें। 3 चम्मच का पेस्ट तैयार करें। इससे ना केवल कील मुहासे साफ होंगे बल्कि चेहरे का रंग भी साफ हो जाएगा। पुदीना, अगर चेहरा दाग मुहासों से बिगड़ गया है तो रोज़ाना पुदीने की चटनी का लेप करें, 1 महीने में चेहरा सुंदर हो जाएगा। बेसन को छाछ में घोलकर चेहरे पर लगाएं, पिंपल्स ठीक हो जाएंगे। काली मिर्च, पिसी काली मिर्च गुलाब जल में पीसकर रात को चेहरे पर लगाएं और सुबह गर्म पानी से धो लें। इससे कील मुहासे झुर्रियाँ साफ होकर चेहरा चमकने लगता है। नीम स्किन से तेल को निकालता है। चेहरे को नीम के साबुन से धोएं। नीम के पत्ते उबालकर इस पानी से भी चेहरे को धो सकते हैं। अगर ऑयली स्किन है तो मुहासे निकलना कम हो जाएंगे। अभी तो बादाम, नारंगी, नींबू और ना जाने कितने सामान मेरे पास बाकी हैं, लेकिन पहले शो पर आगे बढ़ते हैं। आइए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की, चेहरा दमकाने वाली बात करते हैं। पहले आपको किस्मत को चमकाते हैं, फिर चेहरे की बात करेंगे। क्या किस्मत साथ नहीं दे रही? आटे में पिसी हुई चीनी मिलाकर रोज़ चींटियों के बिल के पास डालें, आपकी बड़ी से बड़ी समस्या चुटकी बजाते ही दूर हो जाएगी। इस उपाय से आपका राहु केतु दोष भी खत्म होगा और आपके बड़े से बड़े बैड लक को गुड लक में बदल दिया जाएगा। देखिए, हम इस शो में आपके लिए कितना कुछ लेकर आते हैं, आपको कहीं और ये सब नहीं मिलेगा। आप देख सकती हैं अभी 100 रुपये में आपको कितनी सारी टिप्स दी। अभी मेरी टिप्स ख़त्म नहीं हुई, आपको और नुस्खे बताने जा रही हूँ। बिना खर्चे के लोग आपके बारे में चर्चे करने लगेंगे।
देखिए, अब बादाम की बात करते हैं। चेहरे पर स्पेशली आंखों के आसपास इस एरिया पे बादाम का तेल मलें, इससे चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी। 2 बादाम पीसकर आधा चम्मच शहद और 2 चम्मच हल्के गर्म दूध में मिलाकर चेहरे और हाथों पर मलें। 20 मिनट बाद धोएं, स्किन कोमल रहेगी। ऑरेंज के सूखे छिलके पानी में पीसकर चेहरे पर मलने से मुहासे दूर हो जाते हैं। नींबू, गर्म दूध पर जमने वाली मलाई 1 चम्मच नींबू निचोड़कर चेहरे पर लगाइए, इसे मलने से मुहासे मिट जाते हैं। नींबू के रस को 4 गुनी ग्लिसरीन में मिलाकर चेहरे पर रगड़ने से कील मुहासे गायब हो जाते हैं, चेहरा सुंदर निकल आता है। सारे शरीर पर रगड़ने से स्किन कोमल और चिकनी हो जाती है। राई, 3 चम्मच राई को पानी में भिगो लें। पानी कम और इतना ही डालें कि राई सोख ले। सुबह इसे पीसकर चेहरे पर 20 मिनट लगाएं, चेहरा धो लें, कील मुहासे मिट जाएंगे। मसूर की दाल, मसूर की दाल इतने पानी में भिगोएं कि वो भीग कर पानी को सोख ले। फिर इसे पीसकर दूध में मिलाकर सुबह शाम 2 बार चेहरे पर लगाएं, अच्छे से मसाज करें, सूखने पर चेहरा धो लें। रात को सोते समय जायफल और काली मिर्च कच्चे दूध में पीसकर चेहरे पर लगाएं, कील मुहासे मिट जाएंगे। अभी तो मैंने आपको अजवाइन, तुलसी और जायफल के नुस्खे नहीं बताए हैं, ये बताऊंगी, लेकिन पहले कुछ और बात करनी है। देखिए, 100 रुपये के उपाय अभी खत्म नहीं हुए हैं, कुछ सामान अभी भी बाकी है। आइए आपको 100 रुपये से कम खर्च करके सुंदर बनाने के और तरीके बता दूं। 30 ग्राम अजवाइन बिल्कुल बारीक पीसकर 25 ग्राम दही में मिलाकर फिर पीसकर रात को पिंपल्स पर लगाएं। सुबह गर्म पानी से चेहरा धो लें, पिंपल्स मिट जाएंगे। तुलसी के पत्तों का जूस नींबू के जूस के बराबर मिलाकर चेहरे पर लगाने से छाइयाँ, काले धब्बे, डार्क स्पॉट्स मुहासे ठीक हो जाते हैं। इनके 3 घंटे बाद तुलसी के पीसकर मक्खन में मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इससे कील मुहासे, झुर्रियाँ साफ होकर चेहरा चमकने लगता है। जायफल चेहरे पर काले धब्बे, कील मुहासे होने जाएं तो दूध में घिसकर जायफल का पेस्ट बना लीजिए, इसे चेहरा निखरता है। जीरा, जीरे को उबालकर उसे पानी से चेहरा धोने से चेहरे का सुंदरता बढ़ती है। आइए बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। बिजनेस में अगर ग्रोथ नहीं हो रही, ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, अगर आपका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है तो वेंसडे को एक तोता पिंजरे के साथ ही खरीदें और फिर उसे कहीं खुले जगह में जाकर पिंजरे से आज़ाद कर दें। तोता जितनी दूर तक जाएगा आपका प्रॉफिट भी ऐसे ही बढ़ेगा। इस उपाय को आप एक बार से भी ज़्यादा कर सकते हैं। आप बहुत सुंदर लगेंगी तो हो सकता है कि आपको नज़र लग जाए। फिर आपको क्या करना है, आपको कुछ उपाय करने हैं। वो उपाय कौन से हैं जानिए। आपको बार बार नज़र लगती है तो मंगलवार को एक चांदी के ताबीज़ में हनुमान जी के चोले का सिंदूर भर लें और इसे काले धागे में डालकर अपने गले में पहन लें। हनुमान जी का ये उपाय भी कर सकते हैं। शुक्ल पक्ष के पहले मंगलवार को एक अष्ट धातु का कड़ा बनवा कर लाएं और इसे हनुमान जी की मूर्ति के सामने रख दें। फिर हनुमान जी के दाएं पैर का सिंदूर कड़े पर लगाकर पंचमुखी श्री हनुमान कवच, बजरंग बाण, हनुमान बाहुक का 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। फिर उस कड़े को अपने दाएं हाथ में पहन लीजिए।
आइए बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या बीमारी ठीक नहीं हो रही, परेशानी बनी हुई है? देखिए, अगर आप बहुत कोशिशों के बाद भी, इलाज के बाद भी बीमारी समझ में नहीं आ रही, परेशान है, तो इलाज ज़रूर कराएं। साथ में छोटा सा उपाय कीजिए, बीमारी खत्म करने की मदद मिलेगी। आपको क्या करना है, जो बीमार है उसके तकिए के नीचे रात को 1 रुपये का सिक्का रख दें। सुबह उठकर उसे किसी नदी के पास छोड़ आएं, लेकिन पीछे मुड़कर नहीं देखिएगा। ये करें, लेकिन डॉक्टर का इलाज साथ में कराएं। अब आपको खास जानकारी दिए देती हूँ। सास बहू की टेंशन दूर करने वाले कुछ खास उपाय बता देती हूँ। दीपक बनाकर उसमें गुड़ और मीठा तेल डालकर जलाएं, फिर इसे घर के मेन दरवाजे के बीच में रखें। इस उपाय से भी घर में शांति रहेगी, समृद्धि में वृद्धि होगी। एक नारियल लेकर उस पर काला धागा लपेटकर इसे पूजा स्थान पर रखें। शाम को इस नारियल को धागे सहित जला दें। ये उपाय 9 दिनों तक करें। इसके साथ साथ घर में तुलसी का पौधा लगाएं, रोज इसका पूजन करें, सुबह शाम दीपक लगाएं। इसके उपाय को करने से घर में हमेशा शांति का वातावरण बना रहेगा। अगर घर में हमेशा अशांति रहती है तो घर के मुख्य द्वार पर बाहर की ओर श्वेतार्क की आग से गणपति जी लगाने से सुख शांति बनी रहेगी। किसी बुरी शक्ति के कारण घर में झगड़े हों तो डेली सुबह घर में गौमूत्र और गाय के दूध में गंगा जल मिलाकर छिड़कने से घर की शुद्धि होती है और बुरी शक्ति का प्रभाव कम होता है। घर के बर्तन में आपस में टकराने पर आवाज़ ना आने दें। घर सजाकर सुंदर रखें। बहू को चाहिए कि सूर्योदय से पहले घर में झाड़ू लगाकर कचरे को घर से बाहर फेंकें। पितरों का पूजन करें। डेली पहली रोटी गाय को और आखिरी रोटी डॉग को खिलाएं। ओम शांति मंत्र का पाठ करें। सास बहू दोनों 21 दिन तक लगातार 11-11 माला करें। रोटी बनाते समय गर्म होने पर पहले उसे ठंडे पानी के छींटे डालें, फिर रोटी बनाएं। आज आपकी हथेली पर शुक्र की रेखा की बात होगी। शुक्र की रेखा आपकी ज़िंदगी को बहुत ऊंचाई पर ले जाती है, हर सुविधा से भर देगी जीवन को। ये कैसे होता है आज जानते हैं। देखिए, अगर ये एरिया आपके हाथ में मोटा है, ये एरिया विकसित है, तो जिस इंसान का शुक्र पर्वत अच्छे से डेवलप्ड होता है, ऐसा इंसान तेजस्वी होता है। उसके चेहरे पर बहुत आकर्षण होता है, जिससे लोग जल्दी ही उसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने काम और अपनी जिम्मेदारी के प्रति पूरी तरह से सावधान रहते हैं। इन लोगों को सुंदर चीज़ों के प्रति ज़्यादा प्रेम होता है। इन लोगों को लग्जरी लाइफ जीने का बहुत अधिक शौक होता है। इनके प्रेमी भी सुंदर और आकर्षक होते हैं। इनका जीवन साथी भी देखने में बहुत सुंदर होता है। शुक्र पर्वत अगर बिल्कुल फ्लैट हो, जिन लोगों का शुक्र पर्वत बिल्कुल फ्लैट होता है, उभरा हुआ नहीं होता, ऐसे लोगों को जीवन में अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे लोग देखने में बिल्कुल भी आकर्षक नहीं होते। इन लोगों को जीवन में धन की कमी रहती है। धन कमाने के लिए भी इन्हें अनेकों परेशानियों का सामना करना पड़ता है। समाज में इन लोगों को उचित मान सम्मान की प्राप्ति नहीं होती है। इन लोगों का जीवन साथी भी इन्हें उचित मान सम्मान नहीं देता है। स्वभाव से ऐसे लोग लालची होते हैं। कई बार ये लोग लालच में बड़ी से बड़ी हानियाँ भी कर बैठते हैं।
शुक्र पर्वत पर जाल होना, अगर क्रॉस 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 जाल है, जिन व्यक्तियों के इस एरिया पर जाल होता है, ये बहुत सारी रेखाएं होती हैं, वो एक दूसरे को काटती हुई रेखाएं होती हैं। ऐसे में शुक्र पर्वत पर जाल बन जाता है। इसकी वजह से व्यक्ति को पूरे जीवन भर कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऐसे लोग अधिक मेहनत करने के बाद भी जीवन में सफलता हासिल नहीं कर पाते। इन लोगों का जीवन धन के अभाव से गुजरता है। धन को लेकर इन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वहीं दूसरी ओर इन लोगों का पारिवारिक जीवन भी कुछ खास नहीं रहता। शुक्र पर्वत पर त्रिशूल बनना, अगर यहाँ पर त्रिशूल बन जाए, त्रिशूल का साइन बन जाए, तो ये बेहद शुभ चिन्ह है। ऐसे लोग भाग्यशाली होते हैं। इन लोगों का अपने जीवन पर सच्चा प्यार ज़रूर मिलता है। ये लोग जीवन के सभी ऐशो आरामों को भोगते हैं। इन लोगों के पास धन की कोई कमी नहीं रहती। इनका जीवन साथी भी इन्हें बहुत प्रेम करता है। लेकिन हथेली पर त्रिशूल बनने का एक नेगेटिव पक्ष ये है कि ऐसे लोगों का स्वास्थ्य अक्सर खराब रहता है। इन लोगों को जीवन में छोटी मोटी बीमारियां लगी रहती हैं। आइए बात करते हैं आज के एस्ट्रो स्पेशल की। देखिए, आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप शुक्र पर्वत के लिए है। अगर ये एरिया डेवलप नहीं है या अगर इस एरिया पर जाल है, तो इस एरिया पर 2 बूंद गाय का देसी घी लगाकर मसाज कर कर श्री सुख सुनने से आपका वीनस अच्छा होता है और वीनस के सारे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स आपको मिलते हैं। फेसबुक पर अंकिता बोस ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। अंकिता के फादर को बिजनेस में बहुत लॉस हो रहा है, जिससे वो परेशान है, उपाय जानना चाहती हैं। अंकिता, आपको अपने फादर को दो चीज़ समझानी है। एक, अपने विजिटिंग कार्ड को या अपने कंपनी के ब्रांड को साउथ डायरेक्शन में लाल टेप से चिपकाकर एक रेड बल्ब लगा लें जो 24 घंटे जलता हो, और ऑफिस के नॉर्थ में कुबेर देव को स्थापित करें और रोज़ उन पर हल्का सा हल्दी से शाम को छिड़काव करें, आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, आपके कल को सुधारते हैं। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग हनुमान मंदिर ज़रूर जाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 71%। वृषभ राशि के लोग मीठा खाकर घर से निकलें, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 64%। मिथुन राशि वाले लोग बिना चीनी वाली चाय पीजिए, शुगर अवॉइड कीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 58%। कर्क राशि वाले लोग शाम को घर में कपूर जलाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। सिंह राशि के लोग कबाड़ को घर से बाहर निकालें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 56%। कन्या राशि वाले लोग डॉग को रोटी खिलाएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। तुला राशि वाले लोग हनुमान चालीसा का पाठ करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 77%। वृश्चिक राशि वाले लोग शनिदेव को तेल चढ़ाएं, भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%। धनु राशि वाले लोग काले मोजे पहने, भाग्य साथ दे रहा है आपका 57%।
मकर राशि वाले लोग सुंदरकांड का पाठ करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। कुंभ राशि वाले लोग दिन में खूब पानी पिएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 61%। मीन राशि वाले लोग नशे से दूर रहें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 50%। आइए जानते हैं आज का पांचवा महा उपाय क्या है। क्या आपके घर में खुशियां नहीं टिकती? रोज सुबह एक रोटी अपने पितरों के नाम से निकालकर गाय को खिला दें। इस उपाय का असर तुरंत दिखने लगेगा और देखते ही देखते आपके घर में बुजुर्गों के आशीर्वाद से घर में सुख समृद्धि आने लगेगी।